सोशल पर एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें एक हाथी को बिजली के तारों से निकलते हुए देखा जा सकता है इस वीडियो में देखा जा सकता है कि एक हाथी बिजली की तारों से निकलने की कोशिश करते नजर आ रहा है लेकिन तार नीचे इस तरह लटकी हुई है कि उसे वहांसे निकलने में काफी दिक्कत हो रही है क्योंकि उसकी उचाई उससे कई ज़ादा है अगर वो खड़े-खड़े वहांसे निकलने की कोशिश करता तो उसे करेंट भी लग सकता था यहां तक कि उसकी जान तक जा सकती थी जब किसी पर मुसीबत आती है तो वो अपने आपको बचाने के लिए हर तरकीब अपनाता है चाहे फिर वो कोई इंसान हो या जानवर इस वीडियो को IFS अफसर सुशान्त नंधा को टैक करते हुए भारती वन सेवा के अधिकारी साकेत ने अपने ट्विटर अकाउंट पर शेयर किया हाथी को लोग क्यूट एनिमल कहते हैं और ऐसा भी कहा जाता है कि वो काफी नटकट होते हैं लेकिन जब उनके परिवार पर या फिर खुद की जान पर खतरा मंड़ाता है तो वो कुछ भी करने के लिए तयार हो जाते हैं जिससे पता चलता है कि वो काफी समझदार भी होते हैं लेकिन हाथी का गुसा इतना खतरनाक होता है कि जब वो गुसा होता है तो फिर किसी की भी नहीं सुनता इसी के साथ बुद्धिमानी के मामले में वह किसी को भी मात दे सकता है हाथी की बुद्धिमानी का एक ऐसा ही वीडियो इन दिनों सोशल मेडिया में तेजी से वाइरल हो रहा है इस वीडियो को जब से सोशल मेडिया पर डाला गया है लोग इसे शेयर करने से खुद को नहीं रोक पाए साथ ही इस वीडियो पर अलग-अलग तरहा की प्रतिक्रिया दे रहे हैं इस वीडियो पर लोग लगातार कमेंट कर रहे हैं जिस तरह ये हाथी उन तारों से निकला ऐसे में कहा जा सकता है कि इंसानों के बाद अगर किसी पर सबसे ज़्यादा दिमाग होता है तो वो हाथी ही होते हैं इस वीडियो को अब तक कई लोग देख चुके हैं साथ ही एक हजार से जादा लोग इस वीडियो को लाइक भी कर चुके हैं इसके अलावा 190 से जादा बार इस वीडियो को रीट्विट भी किया जा चुका है कई लोग इस वीडियो को अपने अधर सोशल मेडिया अकाउंट पर भी लगातार शेयर कर रहे हैं ऐसी ही अपडेट्स चानने के लिए हमारे आम आत्मी पेश को फॉलो करें और साथ ही इस वीडियो को भी जादा से जादा शेयर करें करें और से जादा से जादा शेयर करें